बोलो श्री सतगुरु महाराज की, श्री प्राणनाथ प्यारे की। इन बन शोभा अपार है, कछु आत्म उपजत सुख। इनको ही सो लाख मो, कह्यो न जाए या मुख, कह्यो न जाए या मुख। घाट बट को जो बट बन्यो जमुना पर, अनेक तिनकी डार। निपट पसारा इनका, जित बैठ करत सिनगार, जित बैठ करत सिनगार। जो बट बन्यो जमुना पर। अक्षरातीत पूर्ण ब्रह्म परमात्मा धामधनी श्री राज्य के असीम अनुकंपा के द्वारा तारतम सागर दिव्य वाणी अंतर्गत परिक्रमा ग्रंथ के ऊपर हम चिंतन कर रहे हैं। तो यह परिक्रमा ग्रंथ में अब तक हमने यह छठी प्रकरण जिसमें सात घाट का प्रसंग वर्णन हुआ है, सातों घाटों में से छह घाट का प्रसंग जो चालीस चौपाई तक में महामती प्राणनाथ जी ने वर्णन किया है। तो ये छठी प्रकरण का चालीस नंबर चौपाई तक चिंतन हुआ, जिसमें केल, लिबोई, अनार, अमृत, जाम्बू और नारंगी के घाट का वर्णन हुआ। अब यही प्रकरण में इकचालीस नंबर चौपाई से सातवां घाट जो बड़ का घाट है, उस घाट का वर्णन महामती प्राणनाथ जी प्रारंभ कर रहे हैं। तो ये बड़ के घाट की शोभा को हम थोड़ा सा चिंतन करें, फिर चौपाई के माध्यम से उसको चिंतन करेंगे। तो सात घाट में से उत्तर से दक्षिण की तरफ जाते समय सातवां यानी कि अंतिम नंबर का घाट है बट का घाट।
बट घाट में विशेष करके बड़वाइयों की शोभा के कारण इसकी विशेषता अथवा इसकी बनक कुछ विशेष है। जैसे लाल चबूतरा के उत्तर दिशा में स्थित बड़ोवन के वृक्षों में से पांच हार वृक्ष केल घाट से होते हुए पाल में प्रवेश किया। यह पांच हार वृक्ष पाल में सात घाट के सामने में उपस्थित है, जिसमें से छह घाट में केल घाट से लेकर नारंगी का घाट तक इन छह घाटों के सामने में यह पांच हार वृक्ष प्रत्येक घाट के सामने में ग्यारह की पांच हारे अथवा पांच की ग्यारह हारे, इस तरह से पचपन पचपन वृक्ष घाट के सामने में दिखाई देता है। परंतु यह सातवीं घाट बट के घाट के एरिया में जाने के बाद इसने अपनी शोभा को, अपनी बनक को कुछ बदलाव लाया है। तो जिसमें अन्य घाट की तरह पांच की ग्यारह हारे वृक्ष के रूप में नहीं है, तो यहाँ की शोभा कैसी है तो इसको देखें तो पाल का चौड़ाई जो अढ़ाई सौ यानी कि 250 मंदिर का है और पाल का रोस 250 मंदिर का है। तो यहाँ बट घाट में जहाँ पर बड़वाइयों की शोभा का वर्णन है, वहाँ पर पाल रोस भी तीन सीढ़ी ऊपर उठ करके पाल के बराबर ही हुआ है। इसलिए 250 मंदिर का पाल का रोस और 250 मंदिर पाल की जगह यह दोनों मिलने पर वहाँ पर 500 मंदिर की चौड़ाई और 500 मंदिर की लंबाई का एक चौक बन गया है। जो चौक परमधाम की जमीन से देखें तो नौ सीढ़ी ऊंचाई में है, क्योंकि बंदिश का रोस जमीन से तीन सीढ़ी ऊंचा, फिर पाल का रोस तीन सीढ़ी ऊंचा बंदिश के रोस से तो जमीन से छः सीढ़ी ऊंचा, फिर पाल के रोस से भी पाल तीन सीढ़ी ऊंचा तो जमीन से देखे तो पाल नौ सीढ़ी ऊंचा है।
अन्य जगह में पाल का रोस जमीन से छः सीढ़ी ऊंचाई में है, परंतु यहाँ पर पाल के रोस भी तीन सीढ़ी ऊपर उठ करके पाल के बराबर हुआ है, इसीलिए इस एरिया में यह पाल का रोस भी जमीन से नौ सीढ़ी के ऊंचाई में जाकर पाल के साथ में मिलन किया है। अब इसके ऊपर फिर ये पाल की जगह से भी तीन सीढ़ी ऊंचा, 500 मंदिर का लंबा, 500 मंदिर का चौड़ा, समचौरस कमर भर ऊंचा उठा है एक चबूतरा। इस चबूतरा के मध्य में एक बट का वृक्ष सुशोभित है। अब यहाँ मूल रूप में देखें तो चबूतरा के मध्य में एक ही बट का वृक्ष है। अब यही बट का वृक्ष एक भूम ऊपर जाकर के जो चारों तरफ फैल करके बड़वाइयाँ, जो बड़ के वृक्ष में ऊपर से फिर ऐसे नीचे वो बड़वाइयाँ पेड़ के ही रूप में विस्तार किया है। तो ये एक ही वृक्ष का विस्तार चारों तरफ एक बार ये बड़वाइयाँ फैलाया है अथवा उतरे हैं, फिर वहाँ से छज्जा जा करके चारों तरफ दो बार, फिर वहाँ से आगे छज्जा जा करके चारों तरफ तीन बार, फिर वहाँ से आगे छज्जा जा करके चारों तरफ चार बार। तो क्या हुआ, मूल वृक्ष मध्य में एक है ही, और चारों तरफ चार चार हारे बड़वाइयाँ रूप में विस्तार होने से वह चौक में बड़वाइयाँ सहित मूल वृक्ष को देखे तो मानो कि वहाँ पर नौ की नौ हारे वृक्ष की सी शोभा प्रतीत होता है। है तो वह एक ही वृक्ष का विस्तार, परंतु वो बड़वाइयों की शोभा के कारण वहाँ देखने में नौ की नौ हारे वृक्षों की सी शोभा दिखाई देता है। तो ये बड़वाइयों के कारण आठ की आठ हारे चौक बना हुआ है और वो मध्य के मूल बड़ के वृक्ष को देखें तो उसको चारों तरफ से बड़वाइयों ने चार परिक्रमा किया हुआ है, और जिसमें संपूर्ण यह बड़वाइयों की शोभा को देखें तो आठ की नौ हारे, नौ की आठ हारे मेहराब एक भूमि में शोभायमान है, और इन प्रत्येक मेहराबों में हिंडोले लगे हुए हैं, जो हिंडोले चार ताली के रूप में चारों तरफ झूलते हैं।
और यह बड़वाइयाँ सहित बट का वृक्ष अथवा इस घाट में जो वृक्ष की शोभा है, यहाँ बड़वन के वृक्ष आने के कारण ऊपरा ऊपर यह पांच भोम छठी चांदनी का है। तो इस तरह से अन्य घाटों में वह बड़वन का वृक्ष पांच हार रूप में ही विस्तार होकर के आया था, परंतु ये बट घाट में अथवा बट घाट के सामने ये पाल में ये बड़वाइयों के कारण वृक्ष की शोभा कुछ अंतर है, जिसको हमने थोड़ा सा शब्द के माध्यम से चिंतन करने का प्रयास किया। फिर ये पाल और पाल के रोस की जगह में ये बड़वाइयों की शोभा पूरे होने के बाद फिर यहाँ से यह पांच हार बड़वन के वृक्ष पश्चिम दिशा के तरफ मरोड़ खाते हुए नारंगी घाट से दक्षिण की तरफ जो बट घाट का एरिया, जो अन्य घाट की तरह ही 2000 मंदिर का लंबा और 500 मंदिर का चौड़ा जो बट घाट का एरिया है, वहाँ पर पांच हार वृक्ष ज्यों का त्यों है। ज्यों का त्यों है कहने का मतलब जिस तरह से केल घाट में पांच हार बड़वन का वृक्ष आया था, उसी तरह से यह बट घाट में भी पांच हार बड़वन का वृक्ष सुशोभित है, जो केल घाट से पाल में होते हुए फिर यह सातवें घाट बट के घाट में यह पांच हार वृक्ष प्रवेश किया है, जिनकी ऊंचाई ऊपरा ऊपर पांच भोम छठी चांदनी है। फिर यही बड़वन के वृक्ष ने बट घाट के अपना एरिया को पूरा करने के पश्चात पुनः रंगमहल के दक्षिण दिशा में जो बट पीपल का चौकी है, वो बट पीपल की चौकी तो नारंगी वन के सामने में है। तो नारंगी वन के ठीक दक्षिण दिशा में ये 500 मंदिर की चौड़ाई में बट का घाट है। जैसे ही नारंगी वन पूरा होते ही पश्चिम तरफ 500 मंदिर की ही चौड़ाई में बट पीपल की चौकी है। तो बट पीपल की चौकी के दक्षिण तरफ वो 500 मंदिर का ही जगह को लेकर के बट के घाट से आए हुए ये पांच हार बड़वन के वृक्ष बड़ पीपल के दक्षिणी किनार से वो सीधा पश्चिम की तरफ गया है। तो यहाँ पर भी पांच हार की ही शोभा सुशोभित है। तो ये पांच हार बड़वन के वृक्ष फिर बट पीपल की चौकी के एरिया को भी पार करके वहाँ से आ, रंगमहल के नैऋत्य कोण के सोरह हांस के चहबच्चा के पास में से होकर फिर फूलबाग नूरबाग के दक्षिण तरफ के किनार में से होकर उधर फूलबाग नूरबाग के नैऋत्य कोण तक यह विस्तार होकर के गया है।
जिस तरह से ये पांच हार बड़वन के वृक्ष पूर्व के तरफ से सब तरफ विस्तार होते हुए फूलबाग नूरबाग के नैऋत्य कोण तक पहुंचा है, उसी तरह से लाल चबूतरा के उत्तर दिशा में जो बड़वन के वृक्ष है, पश्चिम तरफ किनार से भी पांच हार बड़वन के वृक्ष पश्चिम की तरफ निकले हुए हैं, जो फूलबाग और नूरबाग के उत्तरी तरफ के किनार में से पश्चिम तरफ जाकर फूलबाग नूरबाग के 1500 मंदिर के एरिया तक ये सुशोभित है। फिर फूलबाग नूरबाग के वायव्य कोण में पहुंचने के बाद इसने यानी कि पांच हार बड़वन के वृक्ष ने दक्षिण दिशा के तरफ मरोड़ खाकर फूलबाग नूरबाग के पश्चिमी किनार जहाँ पर साथ में जुड़ करके अन्नवन आया है, वो अन्नवन की जमीन में से होकर के यह पांच हार बड़वन की वृक्ष उत्तर से दक्षिण की तरफ गया और फूलबाग नूरबाग के नैऋत्य कोण में जाकर के यह पांच हार वृक्ष पूर्व के तरफ से दक्षिण तरफ होते हुए जो आया हुआ पांच हार बड़वन के वृक्ष था, इसके साथ में मिलन करता है। इस दृष्टि से देखे तो ये पांच हार बड़वन के वृक्ष ने पूरा रंगमहल को चारों तरफ से आवृत किया हुआ है और यही वृक्ष जो दोनों तरफ से फूलबाग नूरबाग के नैऋत्य कोण में आकर के मिलन किया, यही बड़वन के पांच हार वृक्ष यहाँ से अब विस्तार होकर के दक्षिण दिशा के तरफ जाकर हौज कौसर ताल में प्रवेश करता है। और हौज कौसर ताल के वर्णन प्रसंग में जो ढलकती पाल में दो हार बड़वन के वृक्ष और चौरस पाल में जो तीन हार बड़वन के वृक्ष, दोनों पाल के मिला करके जो कुल पांच हार बड़वन के वृक्ष आते हैं ना, तो वो यही पांच हार बड़वन के वृक्ष है, जिनकी ऊंचाई पांच भौम छठी चांदनी के ही होने से ये हौज कौसर में जाकर के भी ढलकती पाल में अपने ही हिसाब से दो हार वृक्ष पांच भौम छठी चांदनी की ऊंचाई में और चौरस पाल में आया हुआ तीन हार बड़वन के वृक्ष अपने ही हिसाब से पांच भौम छठी चांदनी की ऊंचाई में विस्तार हुआ है। तो ये हमारा मूल प्रसंग तो बट का घाट का चल रहा है। तो ये बट के घाट के प्रसंग में पांच हार बड़वन के वृक्ष के जगह में यहाँ बड़वाइयों की शोभा का वर्णन हुआ।
तो फिर यही प्रसंग में फिर बड़ोवन की जो वृक्ष पांच हारे हैं, तो इसको थोड़ा सा और विस्तार से किस तरह से वहाँ तक गया ये भी थोड़ा प्रसंग में चर्चा किया गया। तो फिर आइए अब प्रसंग में बट का घाट का जो प्रसंग चल रहा है, जहाँ पर जैसे कि कहा पाल और पाल के रोस की जमीन को समतल बना करके, जिसके ऊपर तीन सीढ़ी ऊंचा चबूतरा 500 मंदिर की लंबा चौड़ा चौक बना करके उसके ऊपर जो बड़वाइयों की शोभा सुशोभित है उसको जरा सा हमने चिंतन किया। फिर आगे पांच हार बड़वन की वृक्ष की शोभा को भी थोड़ा सा चिंतन किया। अब यही शोभा को महामती प्राणनाथ जी ये चौपाई के माध्यम से जिस तरह से हमें चिंतन करा रहे हैं उसके हिसाब से हम पुनः चिंतन करेंगे। तो ये प्रकरण छः का चौपाई नंबर इकतालीस से अभी का प्रसंग प्रारंभ हो रहा है। तो चौपाई को देखिए। अब कहते हैं, जो बट बन्यो जमुना पर अनेक तिनकी डार, निपट पसारा इनका जित बैठ करत सिंगार। तो कहा जो बट बन्यो जमुना पर, जमुना पर मतलब जमुना जी के किनार के ही पास में पाल में यह बट के घाट बड़बाइयों की शोभा बने हैं, इसलिए जमुना पर कहने से जमुना जी के पास में। अनेका तिनकी डार, इनके अनेकों डालियां हैं। जैसे कि कहा ना, मूल रूप में तो एक वृक्ष है और ये एक भौम ऊपर जाने के बाद इसने फिर चारों तरफ डालियां फैलाते फैलाते चारों तरफ से चार परिक्रमा के रूप में एक दिशा में चार चार करके इस तरह से चारों तरफ बड़वाइयाँ फैलाया है। तो ऐसे ऊपर ऊपर पांचों भौमों में सुशोभित है, तो उसको अनेक तिनकी डार शब्द के द्वारा कहा। निपट पसारा तिनका, निपट मतलब निश्चय ही, पसारा मतलब फैला हुआ है, विस्तार हुआ है, बड़बाइयों के रूप में, डालियों के रूप में, निश्चय रूप में ही यह वृक्ष, यह घाट विस्तार हुआ है। जीता बैठा करत श्रृंगार, अब जहाँ पर बैठ करके श्रृंगार करते हैं। तो अब जमुना जी में झीलना लीला होना, पाट घाट में झीलना श्रृंगार, फिर जमुना जी के जल क्रीड़ा, ये इन्हीं स्थानों में श्रृंगार की बात हो रही है। तो पाट घाट में जहाँ पर झीलना लीला श्रृंगार लीला करते हैं, ये तो हम प्रसंग में चर्चा करते ही आ रहे हैं। तो यहाँ जमुना जी का प्रसंग चल रहा है तो वो भी फिर से वर्णन हो रहा है। तो फिर कहते हैं, ऊंचा निपट देहोर ज्यों तले हाथों डारी लगत, ऊंचा निपट देहुर ज्यों, यह वृक्षों की जो ऊंचाई है, देहुर ज्यों, अपर यहाँ देहुरी कहने से जमुना जी के किनार में बैठ कर के देखें तो विशाल देहुरी की तरह ये ऊंचाई में सुशोभित है, दिखाई देता है। और उसकी किनार में बैठ कर के देखें तो तले हाथों डारी लगत, तले इसके डालियां जो नीचे लटके हुए हैं वो हाथों से लगते हैं, मतलब हाथ से स्पर्श कर सकते हैं। डारों डारी अति विस्तरी, इसके डाली डाली में अति विस्तार हुआ है। जैसे कहा ना, एक ही वृक्ष से चारों तरफ चार चार डाली, चार चार बड़वाइयों के रूप में विस्तार हुआ है, तो उसी के कारण नौ की नौ हारे बने हुए हैं, तो उसको अति विस्तार करके कहा, अति विस्तरी। सुमार न इन सिफत, इसकी सिफत महिमा का सुमार मतलब कोई हिसाब कोई पारवार नहीं है। जानो थंब दिए बड़वाई के, तो बड़वाई शब्द आया ना यहीं पर, जो ऊपर जा कर के जो नीचे लटकते हैं, तो उस हिसाब से इसको बड़वाइयाँ शब्द प्रयोग किया। तो बड़ की वृक्ष की जो शाखाएं, बड़वाइयाँ कहने से अब शाखा के रूप में समझ सकते हैं, मूल रूप में तो मूल वृक्ष है ही। तो ये थंब के रूप में सुशोभित हुआ है। फिरते फिरते चार हार, जैसे कहा ना, तो मध्य में एक तो है ही, चारों तरफ चार चार शाखाएं विस्तार होने से ये मध्य के वृक्ष को चारों तरफ से चार हार ने परिक्रमा किया हुआ है। शोभा लेता पात फूल, अब इसमें पात की शोभा, फूलों की शोभा अत्यंत शोभा लिए हुए हैं। ये बट बड़ो विस्तार, यह बट का घाट अथवा बट का वृक्ष बहुत ही विस्तार युक्त ऐसी शोभा है। अब इनके ऊपरा ऊपर कितने भूम है? पांच भूम छठी चांदनी है। तो उसको प्राण्य जी यहाँ कहते हैं, छत्री पांच उपरा ऊपर जानो रचिया भूम समार। छत्री पांच उपरा ऊपर मतलब पांच भूम छठी चांदनी है, तो ऊपर के ही छत्री को ही अगर देखें तो छत्री ही पांच छत्री होते हैं ऊपरा ऊपर में। जानो रचिया भूम समार, मानो कि प्रत्येक भूम की रचना शोभा वो भूम की तरह ही, भूम भूम की शोभा इस तरह से रचा हुआ है, सजाया हुआ है, बना हुआ है।
एक भोम रेती तले, अब ऊपर पांच भोम में तो छत्री मंडल है और एक भोम नीचे जो जमीन में है वह जमीन में क्या है, रेती है। तो इस तरह से जमीन में एक भोम में रेती, ऊपर ऊपर पांच छतरी यानी कि पांच भोम में, पांच भोम में से कहो तो चार भोम और जो पांचवी चांदनी वो पांच भोम के रूप में दिखाई देता है। ऊपर ऊपर जो डाली रूप में विस्तार हुआ तो वहाँ पर छत्री मंडल है। ऊपर भोम बट चार, अब ये नीचे के रेती वाले भोम को छोड़ करके ऊपरा ऊपर जो वृक्षों की छज्जा के द्वारा अथवा वो छत्री मंडल के द्वारा जो भोम भोम बना हुआ है, ऊपर के भोम को देखें तो चार भोम है। तो जमीन के रेती वाला एक भोम और ऊपरा ऊपर चार भोम, तो एक और चार पूरा कितना भोम हुआ, पांच भोम। तो पांच भोम छठी चांदनी है। ऊपर भोम बट चार कहने से नीचे जमीन को छोड़ करके ऊपरा ऊपर के चार भोम को बताया है, जमीन के सहित पांच भोम है। एक पड़त झरोखे जल पर और तरफ सब वन। अब ये बड़ के घाट में बैठ कर के देखते समय एक तरफ झरोखा जल पर पड़ता है, मतलब झरोखा कहने से ये बड़ के घाट में चारों तरफ विस्तार हुआ जो छत्री मंडल है ना, तो जहां पर बैठ करके सामने के बाहर के सारे दृश्य को दृश्यावलोकन कर सकते हैं, देख सकते हैं, ऐसे बैठक को झरोखा कहते हैं। इसीलिए ये बट घाट के चारों तरफ के किनार में बैठ करके चारों तरफ की शोभा को देख सकते हैं, इसीलिए ये बट घाट के किनारों को ही झरोखा शब्द के द्वारा बताया। वो प्रत्येक भोम में बैठ करके देख सकते हैं, इसीलिए वो छत्री मंडल भोम भोम को झरोखा करके कहा। तो एक तरफ की झरोखा यानी कि बट घाट के एक तरफ का किनार किस तरफ पड़ता है, तो कहा जल पर। जल पर मतलब पूर्व दिशा की तरफ, जमुना जी की तरफ पड़ता है एक दिशा। कहने का अर्थ ये बड़ के घाट के एक दिशा जमुना जी की तरफ है, पूर्व दिशा के तरफ है। और तरफ सब वन, और तरफ कहने से बाकी तीन दिशा में, बाकी तीन दिशा मतलब दक्षिण दिशा, पश्चिम दिशा और उत्तर दिशा, तीनों तरफ देखें तो तीनों तरफ वन है। तो बट घाट के दक्षिण दिशा की तरफ कौन सा वन है? कुंज निकुंज वन है।
और ये बड़ घाट के पश्चिम दिशा के तरफ देखें तो ये बड़वाइयाँ की ही जगह से सीधा पश्चिम तरफ देखें तो घाट के एरिया में वही बड़वन के पांच हर वृक्ष सीधा ऊपर की तरफ गए हैं, इसीलिए वो, आ, पश्चिम दिशा के तरफ बड़वन के वृक्ष ही दिखाई देता है। फिर थोड़ा सा वो बड़, बड़वन के वृक्ष के एरिया से दाएं बाएं देखे तो फिर थोड़ा इधर बट पीपल की चौकी भी इसके पश्चिम दिशा के तरफ ही नजर आता है। फिर इसके उत्तर दिशा के तरफ देखें, बट घाट के उत्तर दिशा के तरफ देखें तो इधर 2000 मंदिर की लंबाई जो घाट है वहाँ से देखें तो उत्तर दिशा के तरफ बट घाट से पहले कौन सा घाट है? नारंगी का घाट है। और जहाँ पर बड़बाइयाँ बने हुए हैं वहाँ से उत्तर दिशा के तरफ देखें तो पाल में ही आया हुआ जो पांच हार बड़वन का वृक्ष है, तो यही वृक्ष की शोभा दिखाई देता है। तो इसीलिए वो बड़वाइयों की ही जगह में बैठ करके चिंतन करना होगा। तो कुल मिलाकर के सार रूप में देखें तो पूर्व की तरफ जमुना जी और तीन तरफ वन, मतलब दक्षिण की तरफ कुंज निकुंज वन, पश्चिम दिशा के तरफ बिल्कुल सामने में वो बड़वन का ही वृक्ष है, और उधर देखे तो बटपीपल की चौकी भी है, और वहीं से उत्तर दिशा की तरफ देखें तो पाल में ही जो बड़वन के वृक्ष आए हैं, इस तरह से तीनों तरफ वन सुशोभित है। तो इस तरह से इसको देखना होगा। और तरफ सब वन कहा ना। फिर आगे देखिए, ऊपर भोम धाम देखिए। अब ऊपर के भोम में जा कर के देखिए, ऊपर भोम मतलब छठी चांदनी में। वैसे तो प्रत्येक भोम से देखने पर भी धाम तो नजर में आता है, परंतु प्राणनाथ जी ऊपर भोम यानी कि चांदनी में ले जा कर के धाम की तरफ नजरा दिखा रहे हैं। तो ये बट घाट के छठी चांदनी ऊपर के भोम में जा कर के धाम की तरफ देखते समय, रंग महल की तरफ देखते समय दसों दिशा नूर रोशन, धाम की सारी शोभा दिखाई देता है। और वहां से दसों तरफ सब तरफ नूर यानी कि प्रकाश, नूरमय प्रकाश रोशनाई हो रहा है, प्रकाशित हो रहा है। तो दसों दिशा शब्द आया, तो दस दिशा कहने से चार दिशा और चार कोण मिलाकर के आठ दिशा तो जानते ही है। जैसे परिक्रमावत आठ दिशा देखे तो पूर्व से अग्निकोण, दक्षिण दिशा, नैऋत्य कोण, पश्चिम दिशा, वायव्य कोण, उत्तर दिशा, ईशान कोण, पुनः पूर्व दिशा, ये चार दिशा और चार कोण मिलाकर के आठ दिशा होता है। और फिर दो दिशा आसमान और धरती, ये दोनों को जोड़ने से दस दिशा होता है। कहने का मतलब सब तरफ उसकी नूर यानी कि रोशनाई प्रकाशित हुआ दिखाई दे रहा है। इत बहुत ठौरा खेलन के कई जिनसे तले ऊपर। इत बट के घाट में देखिए, अन्य भी हर जगह में, अब विशेष करके ये बट घाट का वर्णन हो रहा है तो वहीं देखना होगा। बहुत ठौर खेलन के, खेलने के लिए बहुत सारे स्थान है, जगह है। कई जिनसे तले ऊपर, तले से ऊपर मतलब नीचे की जमीन में देखिए, ऊपर ऊपर प्रत्येक भूमि में देखिए, कई प्रकार की जिनसे, कई प्रकार की सामग्रियां, वस्तु, कई पदार्थ वहाँ पर सुशोभित है। खेलने का कई प्रकार है, कई ठौर है। बैठत, दौड़त, कूदत, खेलत कई हुनर। बैठत कभी बैठते हैं, दौड़त कभी दौड़ते हैं, कूदत कभी कूदते हैं, और आगे कहते हैं फिर खेलत कई हुनर। कई प्रकार के हुनर कहने से जैसे लहरों की तरह, हुनर शब्द से लहर अर्थ भी होता है, कई जगह में हुनर शब्द का अर्थ प्रकार भी होता है। तो यहाँ पर कई प्रकार से लहरों की तरह, मतलब इस तरह से आनंद में खेलते हैं, इस भाव से लेना होगा। ठेकता है कई जल में, अब कोई सखी जमुना जी के किनार में पहुंचे ना, पीछे से दूसरे सखी आकर के उसको धकेल देते हैं, ठेक देते हैं। और कूद चढ़े कई डार, और कोई वृक्ष के डाली में चढ़ करके कूदते हैं, दौड़ते हैं। खेल करे कई भांत सो, कई प्रकार के खेल तमाशे करते हैं। सब अंगों चंचल होशियार, सखियों के सब के अंग अंग चंचल है और चंचलता के साथ में फिर होशियार भी है। तो देखिए प्राणनाथ जी कितनी विवेक के साथ में, समझ के साथ में वर्णन कर रहे हैं। सखियों के अंग अंग में चंचल है, इसलिए विविध प्रकार की लीलाएं होती है, और वो चंचलता के साथ में होशियारी भी है, इसलिए सावधानी भी बरतते रहते हैं। तो इस तरह से यहाँ बता रहे हैं। तरफा चारों फिरते हिंडोले, अब वो बड़ के घाट में देखिए, जैसे पहले ही कहा ना, ये मूल वृक्ष के शाखा सहित नौ की नौ हारे वृक्ष की सी शोभा बना हुआ है, तो जिसमें आठ की नौ हारे, नौ की आठ हारे मेहराबों में हिंडोले लगे हुए हैं सब भौम में। तो इन हिंडोलों में सखियां झूलने की लीला करते हैं। तो कहा तरफ चारों फिरते हिंडोले, चारों तरफ हिंडोला फिरते हैं, झूलते हैं। उपली लग भोम जोए, ऊपर पांच भोम तक ही ये आ, हिंडोलों की शोभा शोभायमान है। जोए मतलब जो है, भोम भोम में हिंडोलों की शोभा जो है। धाम तालाब जमुना नारंगी, देखिए हिंडोला झूलते समय चारों दिशा की तरफ झूलते हैं ना, तो चारों दिशा में क्या क्या आता है? जिन जिन दिशा में हिंडोला झूलते हैं तो कहा धाम, धाम कहने से किस दिशा की तरफ है ये? पश्चिम दिशा के तरफ। हिंडोला झूलते समय धाम की तरफ मतलब ये पश्चिम दिशा की तरफ आता है। तालाब कहने से हौज कौसर तालाब जो ये बट के घाट के दक्षिण दिशा के तरफ आता है, इसलिए तालाब शब्द से दक्षिण दिशा के तरफ लेना है हौज कौसर तालाब। जमुना कहने से पूर्व दिशा के तरफ, यहाँ से पूर्व दिशा के तरफ जमुना जी है। फिर नारंगी कहने से उत्तर दिशा के तरफ, ये बट के घाट से उत्तर दिशा के तरफ नारंगी का घाट है, इसीलिए ये उत्तर दिशा के तरफ नारंगी के घाट की तरफ हिंडोला झूलते हैं। तो देखिए धाम की तरफ, तालाब की तरफ, जमुना जी की तरफ, नारंगी घाट की तरफ, चारों तरफ हिंडोला झूलते हैं। सखियां हिंचत बट पर सोए, बट पर मतलब ये बट घाट के हिंडोला के ऊपर ये सखियां इस तरह से चारों तरफ झूलने का सुख लेती है। अत्यंत शोभा इन घाट की, इन घाट मतलब यह बट के घाट की अत्यंत शोभा है, जिसकी शोभा जिसकी सुंदरता का कोई पारवार ही नहीं है। छाया चली जल पर, अब यहाँ की जो छाया छत्रीमंडल होकर के जो जल तरफ गया है ना, उसके द्वारा फिर उसकी छाया नीचे जल में भी पड़ता है। सखियां हिंडोला में झूलते समय उसके जो प्रतिबिंब है वो भी जल में झलकता है, तो उसको भी हम देख सकते हैं। छाया चली जल पर, ये बट या और वृक्ष, चाहे तो ये बट का वृक्ष है, बट घाट की शोभा है, या और वृक्ष अन्य भी जाति के जितने भी वृक्ष हैं, जल छाए लिया बराबर, जल में ऊपर जितनी शोभा जैसी शोभा वनों के हैं, जल के अंदर भी बिल्कुल बराबर वैसे ही शोभा जल के अंदर प्रतिबिंबित रूप में छाया हुआ है। जल छाए लिया बराबर। घाट बट को अति बड़ो, यह बट का घाट है ना, बहुत बड़ा विस्तार वाला है।
जाला लिए चलिया किनारा, जिसके किनार से जहाँ जमुना जी बहती है उसके किनार में यह बट का घाट है। इसलिए ये किनार शब्द जमुना जी के किनार में बट के घाट की जगह है, वहाँ से जमुना जी अपने बहाव को लेकर के चल रहे हैं। कई बाना इता बहुविध के, वहाँ पर अन्य कई प्रकार के, बहुत प्रकार के अन्य भी जाति के वृक्ष है, वन है। जानो बने दोरी बंद हार, वृक्ष एक आपस में ऐसे हार कतार रूप में सुशोभित है, मानो कि बिल्कुल दोरी बंद, लाइन बंद, न कोई आगे है न कोई पीछे है, न दाएं बाएं में कोई टेढ़ी मेढ़ी है, बिल्कुल एक हार कतार में सुशोभित है, दोरी बंद शोभा में सुशोभित है। सातों घाट एक है। अब ये अंतिम चौपाई में ये प्रकरण में जो सात घाट का वर्ण प्रसंग आया ना, तो सातों घाटों के प्रसंग को समेट करके सार रूप में कहते हैं, सातों घाट ये कहे, केल घाट से लेकर के बट घाट तक ये सारे सातों घाटों की शोभा को वर्णन किया, बताया। आगे पुल कुंज बना। अब इसके आगे देखें तो जमुना जी में देखें तो पुल महल है, बट का पुल है ये बट घाट के सामने में जमुना जी में। उसी तरह से उधर केल घाट के सामने में देखे तो केल का पुल है। तो ये बट घाट के सामने में आने के कारण बट पुल को लेना होगा, जैसा बट पुल है केल पुल भी वैसा ही है। और इधर घाट के ही सीधा सामने में दक्षिण के तरफ देखे तो कुंज निकुंज वन है, इसीलिए वो पुल को भी दिखा रहे हैं, कुंज निकुंज वन को भी दिखा रहे हैं। तो कहा आगे पुल कुंज वन, अपना खजाना यह है। चाहे बटकी घाट हो, चाहे पुल महल हो, चाहे कुंज निकुंज वन हो, जो सातों घाट का वर्णन हुआ तो ये सातों घाट हो, यानी 25 पक्ष परमधाम के यावत निशानी, यावत स्थान जो कुछ भी है, ये हम ब्रह्म सृष्टियों की खजाना है, वो हमारा धन है, वो हमारा वैभव है। महामत कहे मोमिना, महामती ब्रह्म सृष्टि सखियों को इस तरह से कहते हैं। तो इस तरह ये छठी प्रकरण में इक्यावन चौपाई के द्वारा महामती प्राणनाथ जी ने रंग महल के सामने में जो सात घाट विद्यमान है उन घाटों की शोभा का वर्णन किया। तो इस तरह ये छठी प्रकरण पूरा हुआ। अब उसके बाद प्रारंभ होता है सातवां प्रकरण। तो सातवां प्रकरण का विषय है कुंज वन मंदर, यानी कि कुंज निकुंज वन की शोभा। जैसे छठी प्रकरण के अंतिम चौपाई में कहा ना, आगे पुल कुंज वन करके, तो अब वहां से ही कुंज वन की निशानी सामने में दिखाई दे रहा है। तो परिक्रमावत जाते समय भी बट के घाट के सामुन्ने में दक्षिण दिशा के तरफ कुंज निकुंज वन प्रारंभ हो रहा है, तो उसी क्रम से अब प्राणनाथ जी यहाँ कुंज निकुंज वन को यहाँ चिंतन करा रहे हैं। तो अब यहाँ चौपाई के द्वारा तो हम चिंतन करेंगे ही, इससे पहले सार रूप में कुंज निकुंज की जरा सा भाव को देखें, शोभा को देखें। तो जैसे कि ये बट का घाट पूरा हुआ, बट घाट से ही लगते हुए दक्षिण दिशा के तरफ जहाँ से कुंज निकुंज वन प्रारंभ हुआ है, यहाँ शुरू में हजार मंदिर की जगह में कुंज निकुंज वन यहाँ से प्रारंभ होता है। जैसे चर्चनी में आ, उत्तर श्री यमुना जी से दक्षिण श्री यमुना जी तक नौ लाख कोस की दूरी करके ये हिसाब किया है ना, तो वो प्रसंग में सात घाट के बाद कुंज निकुंज वन जो हजार मंदिर के चौड़ाई में है, और कुंज निकुंज के बाद में फिर अढ़ाई सौ मंदिर में रेतीली चौगान है। उसके बाद फिर दक्षिण दिशा की तरफ देखें तो बंदिश का रोष है। ठीक ऐसे उधर उत्तर दिशा के तरफ देखें तो भी सात घाट के बाद में उत्तर दिशा के तरफ मधुबन और महावन 500 500 मंदिर, हजार मंदिर की जगह में दो वन है। तो दक्षिण दिशा के तरफ हजार मंदिर में कुंज निकुंज वन, उत्तर दिशा के तरफ सात घाट के उत्तर तरफ मधुबन और महावन दोनों वन ने हजार मंदिर की जगह को लिया। तो जिस तरह से दक्षिण में हजार मंदिर की कुंज निकुंज के दक्षिण तरफ यानी कि बंदिश के रोष के बीच में ढाई सौ मंदिर में रेतीली चौगान है, उसी तरह से उत्तर में भी मधुवन और महावन हजार मंदिर और उसके उत्तर दिशा में जो बंदिश का रोष आया है, इसके बीच संधि में अढ़ाई सौ मंदिर में रेतीली चौगान है। तो ये शोभा है। तो ये तो प्रसंग में थोड़ा दाएं बाएं को थोड़ा सा चिंतन किया है, परंतु हमारा मूल प्रसंग है अब बाट के घाट के दक्षिण दिशा के तरफ हजार मंदिर की जगह से कुंज निकुंज वन प्रारंभ हुआ। यहाँ से तो प्रारंभ हुआ है, परंतु कुंज निकुंज वन का सारा विस्तार अगर देखे तो यहाँ से प्रारंभ होकर के पूरा दक्षिण दिशा के तरफ, ये जैसे कि रंगमहल के दक्षिण तरफ 500 मंदिर में बटपीपल की चौकी, फिर उससे दक्षिण दिशा के तरफ 500 मंदिर की जगह में बड़वन के पांच हार वृक्ष की जगह, वहां से दक्षिण तरफ अब देखें तो पूरा एरिया जवेरों की नहर की भीतरी किनार तक चारों तरफ फैल करके कुंज निकुंज वन का विस्तार है।
तो यही कुंज निकुंज वन के ही मध्य में आता है हाउज कौसर तालाब। और वहाँ से भी दक्षिण में जो 24 हांस का महल है, ये 24 हांस का महल भी कुंज निकुंज वन के मध्य में ही सुशोभित है। तो इस तरह से रंग महल के दक्षिण दिशा में बट पीपल की चौकी और बड़वन के पांच हार वृक्ष की जगह से दक्षिण दिशा के तरफ पूरा जबेरों की नहर की भीतरी एरिया तक, उधर पश्चिम दिशा के तरफ देखे तो पश्चिमी चौगान की किनार तक, और इधर पूर्व दिशा के तरफ देखे तो अक्षरधाम के चारों तरफ जो बड़वन आया है वो बड़वन के किनार, वो जबेरों की नहर के किनार तक चारों तरफ यह कुंज निकुंज वन का विस्तार है। तो इसका पूरा एरिया अगर हिसाब में देखें तो कुंज निकुंज वन के एरिया का चौड़ाई साढ़े ग्यारह लाख कोस है और लंबाई देखें तो सत्रह लाख कोस की लंबाई में यह कुंज निकुंज वन का विस्तार है। प्रारंभ होते समय मूल में हजार मंदिर के चौड़ाई से प्रारंभ हुआ और यही विस्तार होकर के पूरा एरिया को देखते समय जैसे कि अभी कहा साढ़े ग्यारह लाख कोस का चौड़ाई और सत्रह लाख कोस का लंबाई, इतना विस्तार ये कुंज निकुंज वन का है। तो अब ये कुंज निकुंज की शोभा कैसी है? अब कुंज कहने से चार कोनेदार अथवा चार पहलदार जो चौरस रूप में है, और निकुंज कहने से गोल रूप में है। और सर्वप्रथम तो इसमें चौरस गोल चौरस गोल के रूप में मध्य में कुंड आता है, फिर कुंड के चारों तरफ महल रूप बने हुए हैं और एक कुंड से अथवा एक महल से आठों तरफ चार दिशा और चार कोण मिला करके आठों तरफ इसका सब आपस में मिलन है अथवा इसका विस्तार है। तो इसको सार रूप में अगर देखें तो जैसे कि मानो एक कुंज की शोभा को अगर देखें हम, कुंज निकुंज कुंज निकुंज में से एक कुंज वन की शोभा को देखें तो जमीन से कमर भर ऊंचा चबूतरा है। कई जगह में महल बनने के लिए भोम भर ऊंचा चबूतरा उठता है, परंतु यहाँ कुंज निकुंज वन में जो महल बने हुए हैं इसमें जमीन से कमर भर ऊंचा चबूतरा के ऊपर महल बना हुआ है। तो ये एक कुंज अथवा निकुंज का एरिया तिरासी मंदिर का लंबाई चौड़ाई का होता है। तो जैसे कि मानो एक महल को देखिए, चाहे कुंज हो चाहे निकुंज हो, जैसे कि कहा कुंज में चौरस होता है, निकुंज गोल होता है, वो एक बाहर के देखने में आकार में ही अंतर है। बाकी महलों की शोभा, मंदिरों की शोभा, भीतर बगीचा और मध्य में चेहवचा अथवा कुंड देखे तो गोल में गोल ही कुंड होता है, यानी कि निकुंज में, और कुंज चौरस में चौरस ही कुंड होता है। बाकी महल मंदिरों की शोभा, बगीचों की शोभा, कुंड की शोभा तो सब में एक समान ही होता है। तो चबूतरा में किनार में परिक्रमा की जगह को छोड़ करके महल का हार होता है, फिर उसके भीतर बगीचा की शोभा है, मध्य में चबूतरा, फिर उसमें भी मध्य में आकर के देखे तो एक कुंड रूप में शोभायमान है। तो ये तिरासी मंदिर के लंबाई चौड़ाई के होने से चारों तरफ तिरासी तिरासी मंदिर बने हुए हैं, तो ऐसी शोभा दिखाई देता है। तो इन महलों के ऊपर ऊपर दो वोम तीसरी चांदनी है। तो अब ये तो अलग अलग कुंज निकुंज कुंज निकुंज की बात है। एक कुंज जैसा है संपूर्ण कुंज, अथवा एक निकुंज जैसा है संपूर्ण निकुंज वन वैसा ही है। इस तरह से समग्र रूप में देखे तो एक कुंज एक निकुंज एक कुंज एक निकुंज, इस क्रम से आने से चार कुंज के मध्य में एक निकुंज और चार निकुंज के मध्य में एक कुंज, ऐसी शोभा दृश्यावलोकन होता है। जैसे कि बट पीपल की चौकी में भी बट पीपल बट पीपल इस क्रम से आने के कारण चार बट वृक्ष के बीच में एक पीपल वृक्ष और चार पीपल वृक्ष के बीच में एक बट वृक्ष, ऐसी शोभा वर्णन हुई थी। ऐसे ही यहाँ कुंज निकुंज वन में भी शोभा शोभायमान है। अब ये तो हुआ कुंज निकुंज के अलग अलग वर्णन। अब इसमें एक चाहे कुंज हो चाहे निकुंज हो, एक कुंड से अथवा एक महल की जगह से चारों तरफ की शोभा देखें तो आठ दिशा में आठ नहरें निकले हुए हैं। तो आठ कुंड से एक कुंड में जल आता है अथवा एक कुंड से आठों कुंड में जल जाता है। इस तरह से आने जाने का क्रम आठों दिशा की तरफ प्रत्येक एक में ऐसे ही शोभा है। अब वो नहर के दाएं बाएं दोनों तरफ रोस है। दाएं बाएं के दो रोस में भी प्रत्येक एक रोस को तीन तीन भाग में विभाजन करके मध्य के भाग में महल है, फिर उसके दाएं बाएं एक एक रोस है। इस तरफ देखें तो नहर के एक तरफ ही एक हार महल का हुआ और दो हार रोस का हुआ। तो नहर के दूसरे तरफ भी देखें तो ऐसे ही एक हार महल का और दो हार रोस का है। इस तरह से देखें तो एक नहर जिस तरफ गया है अथवा जिस तरफ से आया है उसके दाएं बाएं दो हार महल और महल के दाएं बाएं दो दो रोस होने से चार रोस शोभायमान है। तो एक कुंड से चारों तरफ नहर, महल और रोस के विस्तार को देखें तो आठ तरफ आठ नहर, एक तरफ की नहर में दो हार महल आने से आठों तरफ में सोलह हारे महल, और एक तरफ की नहर के साथ में चार रोस आने से आठों तरफ के नहर के साथ में आठ गुना चार रोस is equal to आठ सौ को बत्तीस रोस। इस तरह से आठ नहरें, सोलह हारे महल, बत्तीस रोस एक कुंड से आठों दिशा के तरफ गया है अथवा आठों कुंड से एक कुंड में आया है। अब एक कुंड से दूसरा कुंड अथवा एक महल से दूसरे महल के बीच की दूरी भी तिरासी मंदिर का ही है। महल का लंबाई चौड़ाई भी तिरासी मंदिर का ही था। एक महल से दूसरे महल के बीच में जो रोस में महल बना हुआ है वो तिरासी मंदिर की दूरी होने के कारण वहाँ का महल भी तिरासी महल ही बना हुआ है। और ये महल का भी ऊपरा ऊपर दो भोम तीसरी चांदनी है। तो इस तरह से सुंदर शोभा में कुंज निकुंज वन सुशोभित है। अब यहाँ की विशेषता ऐसी है, यहाँ के कहो तो जमीन, महल में जो दीवाल, थंब, दरवाजे, छत और मंदिर के अंदर भी जितने भी सुख सेज्या है, पलंग है, सिंहासन है, हिंडोला है, यावत पदार्थ कुंज निकुंज वन में जो कुछ भी है वो सारा का सारा फूलों के बने हुए हैं। ये कुंज निकुंज वन की विशेषता है। तो ये सार रूप में है। इसके अलावा और भी कई अधिक शोभा सुंदरता से वह भरपूर है। बाकी जो भी बातें हैं महामती प्राणनाथ जी ने ये परिक्रमा ग्रंथ में सातवां प्रकरण में ये कुंज निकुंज वन का प्रसंग वर्णन किया है। तो बाकी हम चौपाई के माध्यम से ही इसकी शोभा को चिंतन करेंगे। तो अब आइए प्रकरण सात का चौपाई नंबर एक से विषय को प्रारंभ करें। तो कहते हैं, सातों घाट बीच में पोल मोहला तरफ दोए, दो पांच भोम छठी चांदनी क्यों कहूँ शोभा सोए। अब विषय शीर्षक तो कुंजवन मंदिर करके आया, परंतु प्राणनाथ जी विषय प्रारंभ करते हैं, जैसे कि पहले भी कहा, छठी प्रकरण का ये अंतिम यानी कि इक्यावनवीं चौपाई में जैसे कहा ना, सातों घाट ये कहे आगे पुल कुंज वन करके, सात घाट के बाद में पुल महल की भी बात की है और कुंज वन की भी बात की है। तो इसीलिए ये सातवां प्रकरण प्रारंभ कर रहे हैं। इसमें विशेष करके कुंज निकुंज का वर्णन तो है, परंतु प्रारंभ में पुल महल से ही बात को प्रारंभ किया है। तो देखिए, सातों घाट बीच में, सात घाट को बीच में लेकर के, ऐसा अर्थ करना चाहिए। हाँ, फिर सात घाट के बीच में पुल महल कहने से तो ये फिर उल्टा अर्थ होगा। सातों घाट बीच में मतलब सातों घाटों को बीच में लेकर के, पुल महल तरफ दोए, तो सात घाट को बीच में लिया तो सात घाट के दोनों तरफ बाहर तरफ हुआ ना पुल महल, तो सात घाट के दोनों तरफ बाहर पुल महल है, केल पुल और बट का पुल। ये पुल महल कैसा है, इसको कहा दो पांच भोम छठी चांदनी। दो मतलब दोनों पुल महल, दोनों पुल महल पांच भोम छठी चांदनी शोभायुक्त है। क्यों कहूँ शोभा सोए, इसकी शोभा को मैं किस तरह से शब्द में वर्णन करूं। इस तरह से पुल महल के विषय में भी प्राणनाथ जी यहाँ वर्णन कर रहे हैं। अब इसमें भी जरा सा हम पुल महल को भी चिंतन करें तो जैसे एक पुल महल है वैसा ही दूसरा भी है। तो मानो कि हम बटका पुल को देखें तो जमीन से भौम भर ऊंचा थंब आया है, तो जमीन में एरिया कितना लिया, जमुना जी के चौड़ाई 500 मंदिर का है, तो जल अंदर की जमीन से ही 500 मंदिर का लंबा चौड़ा जगह को लेकर के जहां पर 11 की 11 हारे थंब एक भोम ऊपर आकर के उसके ऊपर छत पटी हुई है। अब ये 11 की 11 हारे थंब आने से 11 थंब के बीच में जो 10 संधि बनते हैं ना, ये 10 संधि के अंदर से जल प्रवाहमान रूप में बहते समय वो 10 घड़नाले के रूप में विभक्त हुआ है। तो 11 थंब के बीच में 10 घड़नाले की शोभा पोल महल के नीचे जमुना जी की शोभा में वर्णन आता है। और ये जल अंदर से आया हुआ थंबा के ऊपर जो छत पटी है, ये छत के ऊपर ऊपर पुल महल पांच भोम छठी चांदनी तक गया है। प्रत्येक भोम में 11 की 11 हारे थंब लगे हुए हैं। ऊपर ऊपर 5 भोम तक जाने से यह पुल महल 5 भोम छठी चांदनी का है। और प्रत्येक भोम में चारों तरफ छज्जा पड़ते हुए गया है, ये तो शोभा है ही। तो जिस तरह से बट का पुल है वैसा ही केल का पुल भी है। तो ये यहाँ प्राणनाथ जी ने चौपाई के माध्यम से जो बताया उस पुल को भी चिंतन करना होगा, दर्शन करना होगा। अब फिर दूसरे नंबर चौपाई को देखें। साम सामी झरोखे झलकत अति महलात, पोल दो दूजी किनार लगा बीच जल ताल ज्यों शोभित। देखिए साम सामी झरोखे, अब एक पुल से दूसरे पुल के तरफ आमने सामने में देखे तो आमने सामने में झरोखा के जैसे शोभा दिखाई देता है। तो हम बार बार कह रहे हैं, झरोखा कहने से जिस बैठक में बैठ करके सामने की सारी नजरा देख सकते हैं, दर्शन कर सकते हैं, ऐसे बैठक को झरोखा करके कहा। तो पोल महल में प्रत्येक भूमि में छज्जा है, जिस छज्जा में बैठ करके सामने की शोभा को देख सकते हैं, तो उसी छज्जा को झरोखा नाम से वर्णन किया। तो एक तरफ के पुल के झरोखा में बैठ करके दूसरी तरफ की पुल की शोभा को देख सकते हैं, दूसरी तरफ की पुल के झरोखा में बैठ करके दूसरी तरफ के पुल के झरोखा अथवा उसकी शोभा को देख सकते हैं। तो आमने सामने में है ये सब। तो कहते हैं झलकत अति महलात, महलात झलक रहा है, प्रकाशित हो रहा है। अब देखिए, पुला दो दूजी किनारा लगा, एक पुल के एक तरफ किनार से दूसरी पुल के दूसरी तरफ के किनार तक, यानी कि भीतरी किनार को लेना है। जैसे केल पुल के तरफ से देखे तो केल पुल का दक्षिणी किनार से बाट पुल के उत्तरी किनार तक, मतलब ये जो पैंतीस सौ मंदिर का दूरी है ना दोनों पुल के बीच में, ये दोनों पुल के भीतरी किनार के बीच में किनारा लगा, बीच जल ताल ज्यों शोभित, इसके बीच में जल एक तालाब की तरह सुशोभित है। तो देखिए यहाँ आकर के और खुलासा करके कहा ना, अब आपको जानकारी होना चाहिए ये प्रसंग पहले भी वर्णन हो चुका है। तृतीय प्रकरण जहाँ धाम वर्णन का प्रसंग चल रहा था ना, तो वहां पर आया था एक तालाब की बात, और एक तालाब का वर्णन होकर के फिर आया था दूसरा तालाब दूसरे ही प्रकार का है करके। तो वहां पर ये प्रसंग के ऊपर खुलासा किया गया है कि दोनों तरफ के पुल जो पांच बम छठी चांदनी का है और दोनों पाल में आया हुआ वृक्ष यह भी पांच बम छठी चांदनी का है, और ये वृक्ष की डाली प्रत्येक भौम में जाकर के पुल महल के साथ में मिलन किया है। तो इसीलिए चारों तरफ से देखे तो दोनों पुल महल और दोनों पाल में आया हुआ वृक्ष पांच भौम छठी चांदनी तक की ऊंचाई में है, और इसके मध्य में वो जमुना जी जो शोभायमान है वो एक तालाब की तरह दर्शन होता है। तो ये वहाँ भी वर्णन करके आए थे, यहाँ प्राणनाथ जी ने खोल करके इस तरह से चौपाई के द्वारा ही उसको तालाब शब्द के द्वारा वर्णन किया। तो कहा पूला दो दूजी किनार लगा बीचा जल ताल ज्यों शोभात, शोभात मतलब सुशोभित है, शोभायमान है। ताले दस घड़नाले पौरियाँ, ताले वो पोल महल के ताले जो ग्यारह थंब के बीच में दस घड़नाले हैं, जो केल पुल से ही प्रारंभ हुआ है और वही फिर बट पुल में आकर के भी वही दस घड़नाले की शोभा है। पौरियाँ कहने से मेहराब, जैसे ग्यारह थंबों के बीच में दस मेहराब है ना, ये दस मेहराब के नीचे से ही दस घड़नाले आगे प्रवेश हो रहा है अथवा आगे प्रवाहमान रूप में बह रहा है। तो तले दस घड़नाले पौरियाँ बीच नहरे ज्यों चलता, वो दस घड़नाले मानो कि अलग अलग नहरों के रूप में चल रहा है। फिर आगे कहते हैं, श्याम श्यामाजी सखियां इन मोहलों आए खेलत। श्याम अक्षरातीत प्रियतम धानी श्री राज जी महाराज, श्यामा जी महारानी और हम सखियां इन मोहलों मतलब ये पुल महल में आकर के खेलते हैं। इन महलों आए खेलत, खेल करे जब इन महलों धनी सुख देत संयन को। देखिए ये महलों में आकर के जब खेल करते हैं ना, तो प्रियतम धाम धनी श्री राज जी महाराज संयन मतलब सखियों को विविध प्रकार का सुख प्रदान करते हैं, सुख देते हैं। वैसे तो पच्चीस पक्ष परम धाम के जहाँ कहीं भी जा कर के खेले तो धनी तो सुख देते ही है। तो प्राणनाथ जी यहाँ ये पुल के प्रसंग में ये वर्णन कर रहे हैं। कई विधा खेल कहूँ केते, अब यहाँ पर कई प्रकार के खेल तमाशे करते हैं, उसको मैं कहाँ तक शब्द में वर्णन करूँ। आवे ना जुआमो, अब वो कई प्रकार के खेल की जो बात है वो मैं यहाँ शब्द से वर्णन नहीं कर सकता हूँ, वो शब्द में नहीं आ सकता है। फिर आगे कहते हैं, इना मोहला आगों घाट केल का। अब ये पुल महल का प्रसंग चल रहा है, तो ऐसे तो बट घाट के सामने से बट पुल की शोभा का वर्णन होते होते फिर दो पुल महल की बात आई तो चिंतन फिर केल पुल में भी पहुंच गया। तो केल पुल के हिसाब से अगर देखें तो फिर इना मोहला आगों घाट केल का, केल पुल के आगे केल का घाट है ना, तो वो घाट को देखना है। इस तरफ आगों बट घाट, इस तरफ कहने से फिर यहाँ दक्षिण दिशा के तरफ जो बट का पुल है, बट के पुल के तरफ देखे तो सामने में बट का घाट है। तीन बाएं तीन दाहिने बीच घाट चांदनी पाट। फिर एक बार सातों घाटों की शोभा को यहाँ वर्णन कर रहे हैं। तो बीच में पाट का घाट है, यानी कि अमृत का घाट के सामने में पाट का घाट होने से पाट घाट और अमृत का घाट एक ही हिसाब से लेना होगा। उससे दाएं बाएं दोनों तरफ तीन तीन घाट, केल, लिबोई, अनार, फिर बीच में अमृत का आया, फिर जाम्बो, नारंगी, बट, ये तीन तीन दाएं बाएं का और मध्य का ये मिला करके सात घाट हुआ। ये तो बार बार वर्णन हो ही रहा है।
बीच घाट चांदनी पाट, तो बीच में पाट का घाट है और वो पाट के घाट में ही ऊपर जा कर के छत पटी हुई है, तो उसको चांदनी शब्द के द्वारा भी बताया। अथवा नीचे जल अंदर के जमीन से जो थंबा आकर के छत पटी है तो वही चांदनी हुआ, उसके ऊपर फिर पाट का घाट बना हुआ है। तो इस तरह से पोल महल, सात घाट और पाट के घाट का चिंतन करा रहे हैं। सात घाट को लेके आगों आए अरस द्वार। फिर अब सात घाट के साथ साथ में एक बार चिंतन को ले जा रहे हैं अरस द्वार, रंग महल के मूल दरवाजा के सामने में, यानी कि चांदनी चौक की जगह में। अब आगों कहने से अरस के द्वार के आगे चांदनी चौक है। तो ईता पशु पंखी कई खेलता, वहां पर आकर के कई जाति के पशु पंखी खेलते हैं, अपनी अपनी कला को प्रदर्शन करते हैं। ये सिफत न आवे सुमारा, वह सिफत उसकी महिमा शब्द में हिसाब में ला करके वर्णन नहीं किया जा सकता है। चलिया गया बन ताल लो एकल छत्री अति भील, तालाब धाम के बीच में आगो निकस्या चल। अब कहा ये वन जो है, ये वन चलिया गया वन ताल लो, ये शब्द आया देखिए। तो ये कौन से वन ताल तक गया है? तो जैसे कि पहले ही कहा, बड़वन के वृक्ष जो केल घाट से होकर के पाल में प्रवेश किया था, ये पाल में से फिर बट के घाट से होकर के आगे बट पीपल की चौकी के दक्षिण दिशा के तरफ, फूलबाग नूरबाग के दक्षिण दिशा के तरफ से होते हुए गया हुआ वृक्ष हौज कौसर ताल में किस तरह से प्रवेश किया, इसको पहले हम सारांश रूप में वर्णन कर रहे थे। तो उसी को यहाँ पर प्राणनाथ जी चौपाई के माध्यम से बता रहे हैं। रंगमहल के मूल दरवाजा के सामने में पशु पंखियों के खेल की बातें बताए, फिर वहीं से आगे बढ़ करके वो पाल के वृक्ष हौज कौसर ताल की तरफ जाने की भाव को यहाँ बता रहे हैं। तो कहा चलिया गया बन ताल लौ, हौज कौसर ताल तक वह पांच हार बड़वन की वृक्ष गया है। एकल छत्री अति भीला, मानो कि वो एक छत्री रूप में होकर के अति भील, भील मतलब मिल करके एकदम आमने सामने में बराबर रूप में मिल करके पांचों हार शोभायमान होकर के हौज कौसर तालाब तक गया है। तालाब धाम के बीच में आगो निकस्या चल, तालाब हौज कौसर तालाब और धाम यानी कि रंग महल के बीच में यह वन, वहां से आगे निकल करके गए और फूलबाग नूरबाग के नैऋत्य कोण में जाकर के तालाब की तरफ जाने की जैसे पहले वर्णन किया, वो भाव को यहाँ खुलासा कर रहे हैं। जमुना धाम तालाब के बीच में कई विवेक, कुंज वन मंदिर कई रंगों कहा कहूँ रसना एक। अब इस तरह से सात नंबर चौपाई तक इर्द गिर्द की शोभा का वर्णन किया और वो बड़वन की वृक्ष भी जाने का प्रसंग वर्णन किया, क्योंकि वो बड़वन का वृक्ष जो है ये बट के घाट से ही होकर के गए हैं ना, तो इसीलिए वो भी वर्णन किया। अब ये जहाँ से बड़वन का वृक्ष गया है यानी कि बट के घाट से, वहाँ से लगते हुए दक्षिण दिशा की तरफ देखे तो बिल्कुल वहीं से कुंज निकुंज वन शुरू हुआ। इसीलिए वो बड़वन के वृक्ष का प्रसंग वर्णन करके फिर अब आठवीं नंबर चौपाई से सीधा कुंज निकुंज वन का प्रसंग प्रारंभ कर रहे हैं। तो जमुना धाम तालाब के बीच में कई विवेक, जमुना जी, अब पूर्व तरफ देखे तो जमुना जी है, धाम यानी कि इधर देखे रंग महल है, और तालाब उधर दक्षिण में हौज कौसर तालाब है। इसके बीच में कई प्रकार के विवेक युक्त शोभायुक्त कुंज निकुंज वन की शोभा है। इसलिए कहा कुंज वन मंदिर कई रंगों, कुंज निकुंज वन ये अनंत रंगों के शोभा लिए हुए शोभायमान है। तो उसको लोकेशन बताने के लिए जमुना धाम यानी कि रंगमहल, तालाब यानी कि हौज कौसर तालाब, ये तीनों का लोकेशन बता करके उसके बीच में कुंज निकुंज करके बट घाट के दक्षिण तरफ के वो हजार मंदिर की चौड़ाई की जगह से प्रारंभ हुआ करके कहा था ना, वहाँ का लोकेशन बताया है। और वो विस्तार होने की तो पहले ही बताया, वो चारों तरफ विस्तार हुआ है। तो कुंज वन मंदिर कई रंगों कहा कहो रसना एक, इस शोभा को मैं एक रसना से एक जीवा के द्वारा किस तरह से वो कुंज निकुंज वन की शोभा को शब्द में वर्णन करूं। तो इस तरह से आठ नंबर चौपाई से अब कुंज निकुंज वन का प्रसंग प्रारंभ हुआ और फिर नौ नंबर से आगे सारा वही प्रसंग वर्णन करेंगे। तो अभी का समय भी लगभग पूरा हुआ और विषय प्रसंग भी अब कुंज निकुंज वन का ही वर्णन प्रसंग आ रहा है, तो इसीलिए अभी की कक्षा को यहीं पर विश्राम करना चाहिए चौपाई दोहराते हुए। फिर अगले सत्र में ये आठ नंबर को समेटते हुए नौ नंबर से आगे सारा कुंज निकुंज वन की शोभा के ऊपर चिंतन करेंगे। जमुना धाम तालाब के
जमुना धाम तालाब के
बीच में कई विवेक,
बीच में कई विवेक।
कुंज बना मंदिर कई रंगों,
कुंजवन मंदिर कई रंगो।
कहा कहूँ रसना एक,
कहा कहूँ रसना एक।
कहा कहूँ रसना एक।
कहा कहूँ रसना एक।
बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की प्रणाम।